चेन्नई सुपर किंग्स आईपीएल की सबसे पॉपुलर टीमों शामिल है। इस टीम के चाहने वालों की तादाद लाखों में है। महेन्द्र सिंह धोनी और चेन्नई सुपर किंग्स का रिश्ता अटूट रहा है। दरअसल आईपीएल के पहले सीजन से ही captain cool Chennai Super Kings के कप्तान है। महेन्द्र सिंह धोनी के लिए चेन्नई सुपर किंग्स कितने खास है, इस बात का खुलासा चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा रह चुके पूर्व भारतीय ऑफ स्पिनर हरभजन सिंह ने किया है। सोशल मीडिया पर हरभजन सिंह का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। आईपीएल में हरभजन सिंह मुंबई इंडियंस के अलावा चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा रह चुके हैं। अब हरभजन सिंह ने स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर चेन्नई सुपर किंग्स और महेंद्र सिंह धोनी पर कई अनछुए पहलुओं के बारे में बात की। हरभजन सिंह वीडियो में कह रहे हैं कि आईपीएल 2018 में चेन्नई सुपर किंग्स की दो साल बाद वापसी हुई, लेकिन जब चेन्नई सुपर किंग्स बैन के बाद पहली बार आईपीएल 2018 में मैदान पर उतरी तो महेंद्र सिंह धोनी अपने आंसू नहीं रोक पाए। साथ ही हरभजन सिंह आगे कहते हैं कि एक बार तो महेंद्र सिंह धोनी टीम के कई अन्य खिलाड़ियों के सामने अपने इमोशन पर काबू नहीं कर पाए। उस वक्त महेंद्र सिंह धोनी टीम के कई खिलाड़ियों से घिरे थे, लेकिन अपने आंसू नहीं रोक पाए। वहीं इस वीडियो में चेन्नई सुपर किंग्स के पूर्व खिलाड़ी इमरान ताहिर कहते हैं कि आईपीएल 2018 में चेन्नई सुपर किंग्स की वापसी हुई।
था और काफ़ी इमोशनल मोमेंट था वो उनके लिए और वहाँ से फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये।
दरअसल चेन्नई सुपर किंग्स आईपीएल 2016 और आईपीएल 2018 का हिस्सा नहीं थी। उस वक्त चेन्नई सुपर किंग्स पर बैन लगा था। इमरान ताहिर ने कहा कि आईपीएल 2018 में टीम डिनर के वक्त मैंने जो देखा उस पर मुझे भरोसा नहीं हुआ। मैंने हमेशा सुना है कि आदमी रोते नहीं, लेकिन उस दिन मैंने महेंद्र सिंह धोनी को रोते देखा। वह काफी इमोशन हो गए थे। सोशल मीडिया पर हरभजन सिंह और इमरान ताहिर का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इसके अलावा फैंस लगातार कमेंट्स कर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं।
बैक हुआ इस टीम का दो साल के बैन के बाद जब हम सब इकट्ठे हुए वहाँ पे तो वहाँ टीम का डिनर रखा गया था जब भाई और मैंने बड़े बार सुना कि मेंस डोंट क्राई भाई महेंद्र सिंह धोनी वहाँ रोए इमोशनल हुए।
हाँ। इमोशनल हो गए थे बहुत।